दोस्तों, आज का जो मैं नुस्खा बताने जा रही हूँ, ये नुस्खा आपके अनचाहे बालों को भी रिमूव करेगा और साथ ही साथ आपके हाथ पैरों की धूल मिट्टी, गंदगी, कालेपन को भी रिमूव करेगा। यानी कि आपके हाथ पैरों को खूबसूरत गोरा बनाएगा और अनचाहे बाल भी आपके रिमूव करेगा। दोस्तों, एक आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ लाइक कर देना, दोस्तों मैं शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आप न्यू हैं तो। तो दोस्तों, यहाँ पे नुस्खा तैयार करने के लिए आपको लेना होगा एक पोटैटो, यानी कि एक आलू। जो ये आलू है, ये आलू खूबसूरती को निखारने में बहुत जोरों से काम करता है। यानी कि आपके हाथ पैरों में अगर टैनिंग हो गई है, अगर दाग धब्बे हो गए हैं, तो दोस्तों बिल्कुल रिमूव कर देगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, आलू को ले लेंगे, इसको धो लेंगे पानी से और इसका छिलका निकाल करके इसको हम ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे मिक्सी के जार में डालिए और इसका एक पेस्ट तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आलू को मैंने ग्रेट कर लिया है, यानी कि कद्दूकस कर लिया है। अब इसका हम निकाल लेंगे जूस। तो इस तरीके से हम इसे छन्नी में डाल करके और इसका सारा जूस हम निकाल लेंगे। दोस्तों, ये नुस्खा बहुत ही ज़्यादा काम का है। इसे जब आप इस्तेमाल करेंगे तो आप खुद ही देखना, आपको अपने अनचाहे बालों से छुटकारा मिल जाएगा। और ये जो होम रेमेडी मैं आपको बताने जा रही हूँ, इस होम रेमेडी को आप अपने चेहरे पर, गर्दन पर और हाथों में, पैरों में कहीं पर भी आप इसका इस्तेमाल करिए। आप अपने हाथ पैरों को खूबसूरत बनाइए और चेहरे को खूबसूरत गोरा बेदाग भी बनाइए। तो चलिए, यहाँ पे दूसरी सामग्री जो लेनी है, ये मैंने ले लिया है टमाटर। टमाटर जो होता है, इसमें जो खट्टापन होता है, ये क्या करता है, बिल्कुल ब्लीच की तरीके से काम करता है। जो धूल मिट्टी गंदगी जम जाती है उसको ये क्लीन करता है, ठीक है ना। धूल मिट्टी गंदगी की परत निकालता है। तो हम क्या करेंगे, टमाटर को थोड़ा सा प्रेस करेंगे ताकि इसमें ज़्यादा जूस हमें मिल सके। और मैंने यहाँ पे आधा टमाटर कट कर लिया है और आधे टमाटर का मैंने जूस ले लिया है। तो इसको हम छन्नी से छान लेंगे ताकि टमाटर के बीज वगैरह इसमें हमें ना मिले, यानी कि इस जूस में टमाटर के बीज नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक छोटा चम्मच ले लिया है टमाटर का रस। और अब इसमें हम दूसरी सामग्री डालेंगे, ये है दोस्तों आलू का जूस। आलू का जूस जब आप इसमें डालें तो थोड़ा मिक्स करके डालिएगा, ठीक है ना। अब इन दोनों चीज़ों को हम क्या करेंगे, अच्छे से करेंगे मिक्स। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक चम्मच ले लिया है टमाटर का जूस और एक चम्मच मैंने ले लिया है आलू का रस, यानी कि आलू का जूस। अब इसके बाद में आपको तीसरी सामग्री लेनी है, ये है दोस्तों कॉफ़ी। कॉफ़ी आपको मार्केट में पाँच रुपए का पाउच, दस रुपए का पाउच आराम से मिल जाएगा। ये जो कॉफ़ी होता है ये हमारे चेहरे को खूबसूरत गोरा बनाने में बहुत मदद करता है। हमारे हाथ पैरों की धूल मिट्टी, गंदगी, टैनिंग और डेड स्किन को ये रिमूव करता है, यानी कि दूर करता है। जमी हुई मैल गंदगी को भी ये यानी कि जमी हुई जो मैल गंदगी होती है वो परत जम जाती है, उस परत को ये निकालता है, जिससे कि हमारे हाथ पैरों में चमक आ जाएगी, जान आ जाएगी। कहने का मतलब है आप अपने हाथ पैरों को भी खूबसूरत गोरा बनाइए और सॉफ्ट बनाइए और इसके साथ साथ आप अपने चेहरे को भी खूबसूरत गोरा बना सकते हैं इस रेमेडी से, क्योंकि जो हमारे चेहरे पर छोटे छोटे रुए हो जाते हैं वो भी रिमूव हो जाएंगे, आपके अपर लिप हो जाते हैं वो भी रिमूव हो जाएंगे। आप इसे जरूर ट्राई करना। और इस रेमेडी में मैंने एक चम्मच डाल दिया है कॉफ़ी पाउडर और अब इसके बाद में हमें लेना है पील ऑफ मास्क। ये पील ऑफ मास्क मैंने यहाँ पे लिया है ऑरेंज का, ठीक है ना। तो आप कोई भी पील ऑफ मास्क ले सकते हो। तो यहाँ पे हम डालेंगे इस पील ऑफ मास्क को और आप देखना आपके तुरंत, यानी कि जो भी अनचाहे बाल होंगे आपके तुरंत रिमूव होंगे। आप करके देखिएगा, रिजल्ट आपको इससे then there मिलेगा। साथ ही साथ आपके हाथ पैरों में जो कालापन होता है वो भी निकल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पील ऑफ मास्क इसमें डाल दिया है एक चम्मच भर करके और इसको हम अच्छे से करेंगे मिक्स। इस नुस्खे में दोस्तों मैंने यूज किया है, क्या इस्तेमाल किया है, टमाटर, आलू और कॉफी और पील ऑफ मास्क, ठीक है ना। एक चम्मच टमाटर का रस, एक चम्मच आलू का रस और एक चम्मच कॉफी पाउडर और एक चम्मच पील ऑफ मास्क। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक चम्मच पील ऑफ मास्क डाल दिया है, तो मुझे थोड़ा कम लग रहा है तो मैं इसमें आधा चम्मच और डाल दूंगी। तो चलिए, रिजल्ट अच्छा पाने के लिए आप इस नुस्खे को जरूर इस्तेमाल करना और आपको इसका रिजल्ट then there मिलेगा। आप इस वीडियो को देखना और तुरंत इस्तेमाल करना, ठीक है ना दोस्तों। आप देखना, आपने देखा होगा कि सर्दियों के मौसम में हमेशा जो हमारे हाथ पैर होते हैं वो डल पड़ जाते हैं, त्वचा टाइट हो जाती है और हाथ पैर फट भी जाते हैं। तो दोस्तों इस नुस्खे को जब आप यूज करेंगे, इस होम रेमेडी को आप इस्तेमाल करेंगे तो आपके हाथ पैर भी नहीं फटेंगे और साथ ही साथ धूल मिट्टी गंदगी निकल जाएगी और अनचाहे बालों से आपको छुटकारा भी मिलेगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो पेस्ट है बन करके तैयार हो गया है। अब आपको करना क्या है, इस पेस्ट को जैसे कि मैं अपने हाथों में बता रही हूँ इस तरीके से आप अपने हाथ में, पैर में, गर्दन में, चेहरे पर कहीं भी इसको इस्तेमाल करिए। तो इस तरीके से आप एक मोटा परत लगा दीजिए, काफ़ी पतला रखेंगे तो इससे क्या होगा, जब आप पील ऑफ मास्क निकालेंगे इस मास्क को तो ये टूट जाएगा। तो थोड़ा सा मोटा परत लगाइए ताकि ये अच्छे से निकल सके और आपके अनचाहे बालों से भी आपको छुटकारा मिल सके। अच्छा, एक बात बता दूं दोस्तों, इससे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, आप आराम से इसको इस्तेमाल करिए। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने मास्क को लगा लिया था और इसे मैंने करीबन 20 से 25 मिनट के लिए छोड़ दिया था ताकि ये सूख जाए। अब जैसा कि आप देख सकते हैं सर्दियों का मौसम चल रहा है तो इस मौसम में थोड़ा सा टाइम और लग सकता है, यानी कि 30 से 40 मिनट लग सकता है। तो इसको आप थोड़ा सा सुखा लीजिए और ड्राई होने के बाद में आप इसको इस तरीके से निकालिएगा जैसे कि आप मेरे हाथों में देख रहे हैं। इस तरीके से आप निकालिएगा, आप देखना तुरंत आपको तो चमक नजर आएगी और साथ ही साथ जो आपके Unwonted हेयर हैं, अनचाहे बाल हैं, चाहे फिर वो अपर लिप के हों या फिर हाथ के हों या फिर पैर के हों या फिर अंडर आर्म्स के हों, कहीं के भी आप अपने अनचाहे बालों को भी निकाल सकते हो, ठीक है ना। तो आप देखिए इस तरीके से आप इस मास्क को निकालिएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। थोड़ा सा निकालने में दिक्कत होगी, बस थोड़ा सा शुरू में जब आप इसको निकालेंगे तो थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम होगी, लेकिन ये आराम से निकल आएगा, ठीक है। इससे आपको कोई भी दर्द नहीं होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब आप देख सकते हैं ये निकल रहा है और आप देख सकते हैं मेरे जो हाथ में थोड़े-थोड़े छोटे छोटे रुए से थे वो भी इसी के साथ में निकल जा रहे हैं। आप देखिए इस तरीके से। दोस्तों आपसे एक मेरी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना और चैनल पर न्यू आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। इससे होगा ये जो नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन यानी कि सूचना आपके पास पहुंचेगी मात्र एक सेकंड में। अब आप देख सकते हैं मेरे हाथों की चमक और मैं जो दूसरा हाथ यूज कर रही हूँ उसका भी आप देखिएगा कलर, जिसमें मैंने मास्क लगाया था उस हाथ की चमक को आप देखिएगा कितनी चमक आ चुकी है, कितना सॉफ्ट हो चुका है और जो मेरे अनचाहे बाल इसमें जो छोटे छोटे रुए थे वो भी निकल चुके हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इस पिलो मास्क को निकालिएगा और आप इसको हफ्ते में कितनी बार यूज करेंगे, सिर्फ एक बार, एक बार इस्तेमाल करिए और आप अपने हाथ पैरों को खूबसूरत गोरा बनाइए, साथ ही साथ अनचाहे बालों से भी छुटकारा पाइए। अब आप देख सकते हैं मेरे हाथों को, मेरी स्किन को, यानी कि मेरी त्वचा को कितनी सॉफ्ट है और कितना ग्लो आ चुका है। आप खुद ही देखिए, तुरंत आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। तो इस नुस्खे को, इस होम रेमेडी को आप जरूर इस्तेमाल करना। आप देखेंगे कि आपके हाथ पैरों से धूल मिट्टी गंदगी निकल चुकी है, टैनिंग निकल चुका है, रोम छिद्र क्लीन हो चुके हैं, डीपली जा करके क्लीन करेगा और अनचाहे बाल भी आपके निकल चुके हैं। इस तरीके से आपको रिजल्ट तुरंत दिखेगा। तो दोस्तों इस तरीके से इस होम रेमेडी को, इस नुस्खे को इस्तेमाल करिए और सर्दियों के मौसम में आप अपने हाथ पैरों को खूबसूरत गोरा बनाइए। आपके हाथ पैरों में धूल मिट्टी गंदगी कुछ नहीं रहेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें।